Welcome back दोस्तों, आप देख रहे हैं techno uplift. तो गाइस अगर आपको आपके laptop में यहाँ पे flickering और flashing Problem आ रही है, स्क्रीन आपकी फ्लिकर कर रही है, आप किसी भी तरह का काम नहीं कर पा रहे हैं, तो उसके यहाँ पे दो मेजर रीज़न हो सकते हैं। या तो किसी तरह का हार्डवेयर Problem है, लाइक आपकी जो रैम है वो आपकी थोड़ा सा लूज़ हो रखी है या ख़राब हो गई है। नंबर टू, यहाँ पे किसी तरह के सॉफ्टवेयर एंड से भी Problem हो सकती है, लाइक लेटेस्ट क्वालिटी अपडेट होते हैं या आपका कोई लेटेस्ट आपने कोई एप्लीकेशन या सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया हो। अब इसको फाइंड आउट करना ज़रूरी है और बहुत आसान तरीके से आप फाइंड आउट कर सकते हैं। सबसे पहले आप अपने कीबोर्ड पे कंट्रोल ऑल्ट डिलीट की को यहाँ पे प्रेस करिए और यहाँ पे एक स्क्रीन आएगी, यहाँ पे आप Task Manager को चूज़ करिए। अगर यहाँ पे स्क्रीन फ्लिकर नहीं कर रही है तो इसका मतलब है कि आपके रैम में कोई दिक्कत नहीं है और यहाँ पे किसी न किसी तरह के हार्डवेयर में इश्यूज है। लेकिन इसको भी हम और क्लैरिफाई करेंगे। तो नेक्स्ट एक और क्विक सोल्यूशन यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं अपने ग्राफिक कार्ड को यहाँ पे रीस्टार्ट करा के। तो उसके लिए आपको क्या करना है, अपने कीबोर्ड से ही आपको प्रेस करना है विंडो शिफ्ट कंट्रोल और बी की। आई रिपीट, विंडोज कंट्रोल और शिफ्ट बी के साथ प्रेस करिए, ऑल टुगेदर यहाँ पे ग्राफिक कार्ड आपका Refresh हो जाएगा और चेक करिए कि आपका इशू यहाँ पे रिजॉल्व हुआ है कि नहीं हुआ है। अगर नहीं हुआ है तो अब हम बढ़ते हैं पावरफुल सोल्यूशन की तरफ, जहाँ पे आपको जो है अपने विंडोज़ को रीस्टार्ट कराना पड़ेगा एडवांस्ड ऑप्शन में। अब एडवांस्ड ऑप्शन में रीस्टार्ट कराने के लिए आपको क्या करना है, अपने laptop के पावर बटन को प्रेस एंड होल्ड करके रखिए और जब ये टोटली शट डाउन हो जाए दोबारा से स्टार्ट कराइए और दोबारा जैसे ही यहाँ पे स्टार्ट होता है आपको कोई स्क्रीन दिखती है, दोबारा पावर बटन को प्रेस एंड होल्ड करिए ताकि फोर्सफुली वो शट डाउन हो जाए। अब इसी तरीके से आपको दो से तीन बार करना है और उसके बाद आपके पास प्रिपेयरिंग स्क्रीन और एडवांस्ड ऑप्शन वाली यहाँ पे स्क्रीन देखने को मिलेगी।
तो जैसे ही आप यहाँ पे इस पेज पे आ जाते हैं, यहाँ पे आपको ट्रबल शूट पे क्लिक करना है, फिर एडवांस्ड ऑप्शन पे क्लिक करना है और फिर यहाँ पे आपको मिलेगा स्टार्टअप सेटिंग्स। तो इस पर यहाँ पे आप क्लिक करिए और देखिए यहाँ पे कह रहा है restart to change Windows option. तो यहाँ पे आप रीस्टार्ट पे क्लिक करिए और फिर उसके बाद यहाँ पे ये सारे ऑप्शन देगा कि किस तरह से आप अपने डिवाइस को स्टार्ट कराना चाहते हैं। तो हमें Safe Mode में इसको यहाँ पे स्टार्ट कराना है। तो नंबर फोर पे आप देख सकते हैं इनेबल Safe Mode वाला ऑप्शन है। तो अब आपको अपने कीबोर्ड से यहाँ पे नंबर फोर की प्रेस करनी है और अब ये रीस्टार्ट होगा यहाँ पे Safe Mode में। तो जैसे ही यहाँ पे Safe Mode में ये ऑन होगा तो आपको इस तरह से एक ब्लैक विंडो देखने को मिलेगी यहाँ पे, और ये Safe Mode में है तो यहाँ पे हम सारी ट्रबल शूटिंग कर सकते हैं। अब देखिए गाइज, मैंने आपसे बताया था कि हम इसको और क्लैरिफाई करेंगे। तो अगर आपका यहाँ पे एडवांस्ड ऑप्शन में और Safe Mode में यहाँ पे आपकी स्क्रीन फ्लिकर, BLINKING या फ्लैश नहीं कर रही है तो इसका मतलब है कि आपका हार्डवेयर बिल्कुल ठीक है यहाँ पे और सॉफ्टवेयर एंड में ही यहाँ पे कुछ ना कुछ Problem है। लेकिन अगर आपका यहाँ पे भी आपका जो इशू आ रहा है, flickering हो रहा है, ये सारी Problem आ रही है, तो इसका मतलब है कि हार्डवेयर में कोई इश्यूज है। उसके लिए आप अगर आप खुद चाहो तो laptop में रैम को निकाल के उसको दोबारा से साफ़ करके लगा सकते हो। तो बेसिक ये ट्रबल शूटिंग आप करना चाहो तो कर सकते हो।
लेकिन अगर वहाँ पे स्क्रीन आपकी फ्लिकर नहीं हो रही है तो यहाँ पे आपको नेक्स्ट क्या करना है, विंडोज सर्च पे यहाँ पे आप क्लिक करिए और टाइप करिए Refresh. सजेशन में आपको मिलेगा व्यू एडवांस्ड डिस्प्ले इन्फो, तो यहाँ पे आप क्लिक करिए और यहाँ पे जो आपका भी डिस्प्ले होगा जो भी, इस पर आप यहाँ पे डिस्प्ले अडाप्टर प्रॉपर्टीज़ पे क्लिक करिए। फिर यहाँ पे टॉप मेन्यू ऑप्शन में आपको मॉनिटर पे क्लिक करना है और यहाँ जो स्क्रीन Refresh rate आ रहा है, अब यहाँ पे आपको ट्राई करना 60 Refresh rate को ही यहाँ पे आप सेलेक्ट करके रखो। अगर ये कम या ज़्यादा है तो इसको एक बार 60 या 64 पे सेट करके देखिए। इसके अलावा जो डिस्प्ले साइज़ होता है ओरिएंटेशन, उसको भी आप चेक कर लेना कि ये प्रॉपरली आपका सेट है कि नहीं है। अब इसके बाद आपको क्या करना है, अपने विंडोज़ आइकन पे यहाँ पे आप राइट क्लिक करिए, सजेशन में चूज़ करिए डिवाइस मैनेजर और डिवाइस मैनेजर इस तरह से ओपन होगा यहाँ पे। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको सर्च करना है मॉनिटर्स वाला ऑप्शन और मॉनिटर में जो भी आपका मॉनिटर है उस पर आप राइट क्लिक करिए, अनइंस्टॉल डिवाइस करिए, दोबारा से अनइंस्टॉल पे क्लिक करिए। फिर उसके बाद आपको डिस्प्ले अडाप्टर में आना है और यहाँ पे जो भी आपका ग्राफिक कार्ड होगा वो यहाँ पे आपको शो करेगा। इस पर भी यहाँ पे राइट क्लिक करिए, अनइंस्टॉल डिवाइस पे क्लिक करिए और इसे यहाँ से क्लोज कर दीजिए आप। अब इसके बाद नेक्स्ट अपने विंडोज़ सर्च पे यहाँ पे आप क्लिक करिए और टाइप करिए कंट्रोल, सजेशन में चूज़ करिए कंट्रोल पैनल और यहाँ पे आपको सर्च करना है प्रोग्राम्स एंड फीचर्स, इस पर यहाँ पे क्लिक करिए। अब देखिए यहाँ पे जितने भी सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन आपके सिस्टम पे इंस्टॉल्ड है वो यहाँ पे आपको शो करेंगे। तो यहाँ पे आपको वो सॉफ्टवेयर या एप्लीकेशन फाइंड आउट करना है जो आपको लगता है कि आपने रिसेंटली इंस्टॉल किया है और उसके बाद ही यहाँ पे आपको प्रॉब्लम आ रही है। तो अगर एक दो सॉफ्टवेयर जो भी आपको लास्ट डेट का मिलता है आप उसको यहाँ पे राइट क्लिक करके अनइंस्टॉल कराइए। अनइंस्टॉल करने के बाद दोबारा से यहाँ पे सिस्टम को रिस्टार्ट करिए और जो भी आपका मॉनिटर का ड्राइवर है और डिस्प्ले अडाप्टर graphic driver है वो सारा यहाँ पे ऑटोमेटिकली आपका रीइंस्टॉल हो जाएगा और यहाँ पे इशू भी आपका रिजॉल्व हो जाना चाहिए। लेकिन अगर ये सारे सोल्यूशन को अप्लाई करने के बाद भी आपको इश्यूज आ रहे हैं तो नेक्स्ट आपको दोबारा से एडवांस्ड ऑप्शन वाली स्क्रीन पे आना है और यहाँ पे क्लिक करिए ट्रबल शूट पे, फिर जाइए यहाँ पे एडवांस्ड ऑप्शन में और यहाँ पे आपको मिलेगा अनइंस्टॉल अपडेट, इस पे यहाँ पे क्लिक करिए। यहाँ पे अनइंस्टॉल लेटेस्ट क्वालिटी अपडेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करिए और दोबारा से यहाँ पे अनइंस्टॉल क्वालिटी अपडेट पे क्लिक करिए। अब इसको भी यहाँ पे अनइंस्टॉल करने के बाद आप दोबारा चेक करिए सिस्टम को रीस्टार्ट करा के। अगर इनकेस अभी भी इश्यूज आता है तो दोबारा से इसे एडवांस्ड ऑप्शन पे आइए और यहाँ पे अनइंस्टॉल अपडेट पे क्लिक करके आप सेकेंड वाला जो ऑप्शन है अनइंस्टॉल लेटेस्ट फीचर अपडेट, इसको यहाँ पे अनइंस्टॉल कराइए। इसको अनइंस्टॉल कराने के बाद सिस्टम को चेक करिए। अब ये सारे सोल्यूशन बहुत ही इफेक्टिव हैं, तो कोई ना कोई सोल्यूशन आपके लिए काम कर गया होगा। तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि कौन सा मेथड यहाँ पे आपके लिए काम किया और वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.